Hello students and welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम अपनी क्लास 10 के लेसन 4 कार्बन एवं उसके यौगिक को स्टडी करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि कार्बन क्या है। कार्बन एक अधातु है और इसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, इसका सिंबल है सी। और इसकी सर्वतोमुखी और कार्बन भूपट्टी में खनिज के रूप में अगर हम देखें तो कार्बन हमें जो है 0.02% के रूप में खनिज के रूप में पृथ्वी पर उपस्थित है और कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में यह 0.03% एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है। अब ये जो कार्बन है ये हम सभी सजीवों में, चाहे वह पौधे हैं या जंतु हैं, उनके शरीर में कार्बन यौगिक होते हैं और वो कार्बन यौगिकों के ही बने होते हैं, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, वसा है, कोई भी वस्तु है सजीवों की तो वह कार्बन की ही बनी होती है। अब कार्बन जो है उसके अंदर सहसंयोजी आबंध होते हैं। अब सहसंयोजी आबंध क्या है, तो जैसे हम देख रहे हैं कार्बन की परमाणु संख्या 6 है। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो 2 4 है, एल के अंदर 4 इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब इसके बाहरी कक्ष में 4 इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं। अब ये 4 इलेक्ट्रॉन, मान लो अगर हम एक हाइड्रोजन लें, ये हाइड्रोजन के बाहरी कक्ष में भी एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये आपस में साझेदारी करके यहाँ पर ये एक आबंध बन रहा है। उसी तरह से अगर हम एक और हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन एक ही आबंध बना सकता है क्योंकि उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है। तो इस तरह से ये दूसरे हाइड्रोजन ने कार्बन के दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ साझेदारी की। अब एक और हमने हाइड्रोजन लिया, वहां पर तीसरा आबंध बन गया हाइड्रोजन और कार्बन के इलेक्ट्रॉन के बीच में, और वैसे ही चौथा हाइड्रोजन जो है वो साझेदारी कर रहा है कार्बन के चौथे, अ, इलेक्ट्रॉन के साथ। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हाइड्रोजन के, जैसे हमने सर्कल लगाया तो हाइड्रोजन के पास 2 इलेक्ट्रॉन हो गए, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास या उत्कृष्ट गैस विन्यास इसने प्राप्त कर लिया हाइड्रोजन ने। और कार्बन का अगर हम देखें तो ये कार्बन जो है इसके भी, क्योंकि यहाँ पर ये शेयरिंग हो रही है तो ये शेयरिंग के साथ साथ ये कार्बन को भी अगर हम देखें 4 इलेक्ट्रॉन कार्बन के और 4 हाइड्रोजन के, तो ये 8 इलेक्ट्रॉन कार्बन के भी बाहरी कक्ष में आ रहे हैं और कार्बन जो है वो भी उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त कर रहा है। तो ये जो एक यौगिक बना, ये हमारा यौगिक कैसा है, ये स्टेबल यौगिक है। अब कार्बन, जैसे हमने कहा कि ये सहसंयोजी आबंध बना रहा है। अब सहसंयोजी आबंध क्यों बना रहा है, क्योंकि अगर हम कार्बन को देखें तो कार्बन के बाहरी कक्ष में 4 इलेक्ट्रॉन है, तो ये 4 इलेक्ट्रॉन कार्बन ना तो इनको खो सकता है, ना इनको जो है 4 इलेक्ट्रॉन ना तो ये ग्रहण कर सकता है। तो 4 इलेक्ट्रॉन खोकर ना तो ये धनायन बन सकता है और ना ही ये ऋणायन बन सकता है 4 इलेक्ट्रॉन लेकर, क्योंकि इन दोनों प्रक्रिया में उसको बहुत ज्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो अत्यधिक ऊर्जा के कारण ये जो है लेना या देना ये नहीं हो सकता है, इसलिए कार्बन में साझेदारी की प्रक्रिया होती है।
उसके साथ साथ एक ही प्रकार के विभिन्न प्रकार के परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी में जो आबंध बने हैं उसको हम सहसंयोजी आबंध कह रहे हैं। जैसे अभी हमने देखा कार्बन और हाइड्रोजन के साथ, उसी तरह से कार्बन के अलावा जो और परमाणु हैं जैसे हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन, तो ये भी इलेक्ट्रॉनों के साथ साझेदारी करके आबंध बनाते हैं। तो कार्बन और हाइड्रोजन का तो हमने देख लिया, अभी बाकी अन्य जो अधातु हैं उनका भी हम अभी सहसंयोजी बंध किस तरह से बनता है वो भी देखते हैं। अब जैसे हम हाइड्रोजन में देख रहे हैं पहले, तो हाइड्रोजन के बाहरी कक्ष में जैसे अभी भी मैंने बताया था एक क्रॉस का निशान मीन्स ये एक इलेक्ट्रॉन है और हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन दूसरे हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन के साथ, तो ये आपस में साझेदारी कर रहे हैं। अब ये साझेदारी करने से हाइड्रोजन जो है इसने भी उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त कर लिया, किसका? हीलियम। हीलियम के बाहरी कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यहाँ पर ये साझेदारी हाइड्रोजन के बीच में हुई है, तो ये एक सहसंयोजी आबंध दोनों हाइड्रोजन के बीच में फॉर्म हुआ। अब ऑक्सीजन की हम बात करें तो ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन का अगर हम देखें तो इसके बाहरी कक्ष में सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम ऑक्सीजन का देखते हैं। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक होता है आठ। इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखें तो के में दो और एल में छह इलेक्ट्रॉन है। तो अब ये ऑक्सीजन है, इसके बाहरी कक्ष में हमने छह इलेक्ट्रॉन बनाए हैं, उसी तरह से इस ऑक्सीजन के बाहरी कक्ष में भी छह इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स की कमी है? दो इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स की साझेदारी आपस में दोनों ऑक्सीजन एटम्स के बीच में होंगी। यहाँ पर लिखा हुआ है, साथ साथ मैं इसलिए भी बना रही हूँ ताकि आप देखते जाएं कि किस तरह से दोनों इलेक्ट्रॉन्स की हमने जो है इलेक्ट्रॉन्स को थोड़ा शेप अलग अलग दे दी ताकि हम पहचान सकें कि कौन सा किसका इलेक्ट्रॉन है। तो उसी तरह से ये हमने इनके बाहर छह इलेक्ट्रॉन्स लिखे हैं और ये आपस में दो इलेक्ट्रॉन्स साझेदारी कर रहे हैं। तो जब दो इलेक्ट्रॉन साझेदारी कर रहे हैं तो यहाँ पर जो Structure बना वो ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में द्विआबंध है, यानी कि डबल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। अब उसके बाद हम देखते हैं नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना है याद होगा आपको, अगर नहीं है तो परमाणु क्रमांक एक से बीस तक आप जरूर याद करें। नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक है सात और इसकी अगर के और एल में हम देखें तो दो और पांच इलेक्ट्रॉन है। अब बाहरी कक्ष में पांच इलेक्ट्रॉन है, यानी इसको तीन इलेक्ट्रॉन्स चाहिए। यहाँ पर हम N2 की बात करें तो दो नाइट्रोजन एटम्स को अगर हम लिख रहे हैं, ये एक नाइट्रोजन और ये दो नाइट्रोजन। अब इनके बाहरी कक्ष में पांच इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार और ये पांच। उसी तरह से एक दो तीन चार और ये पांच, तो ये पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब इनको अपना बाहरी कक्ष पूरा करने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, यानी कि कितने इलेक्ट्रॉन्स की साझेदारी करेंगे? तीन। तो ये एक दो और ये तीन, तीन इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करते ही अब ये जो बीच में आप छह इलेक्ट्रॉन्स दे रहे हैं ये दोनों नाइट्रोजन के साथ काउंट होते हैं। तो ये एक नाइट्रोजन हम देखें तो आप देखिए इसमें आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, छह प्लस दो आठ, इसका बाहरी कक्ष पूर्ण हो गया। उसी तरह से दूसरे नाइट्रोजन का भी बाहरी कक्ष पूर्ण हो गया। तो यहाँ पर नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड या त्रिआबंध फॉर्म होता है।
उसके बाद नेक्स्ट है कि जल का अणु। अब जल का सूत्र क्या है? एच टू ओ, यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजन दो है, एक हाइड्रोजन, ये दूसरा हाइड्रोजन, इनमें एक इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन जो है इसके बाहरी कक्ष में जैसा भी हमने देखा छह इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पांच और ये छह। तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में एक एक इलेक्ट्रॉन्स की साझेदारी हो रही है। अब एक एक इलेक्ट्रॉन्स की साझेदारी जब हुई तो हाइड्रोजन का बाहरी कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन्स हो गए और ऑक्सीजन के बाहरी कक्ष में, या हम ये कह सकते हैं कि उत्कृष्ट गैस विन्यास दोनों ने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ने ले लिया। तो इस तरह से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ जो इसका वाटर मॉलिक्यूल है उसका Structure इस तरह से फॉर्म हो गया। तो होप स्टूडेंट्स ये Structure किस तरह से फॉर्म हो रहे हैं ये आपको क्लियर होगा, क्योंकि ये एग्जाम्स में जरूर पूछा जाता है। तो ये Structure आप देख रहे हैं जल के अणु का। अब जो सहसंयोजी यौगिक हम देख रहे हैं इनके भौतिक गुण क्या हैं? तो सहसंयोजी यौगिक जो है इनका गलनांक और क्वथनांक कम होता है। क्यों कम होता है? क्योंकि इनके बीच में अंतरा आणविक बल बहुत कम होता है। और ये अंतरा आणविक बल कम क्यों है? क्योंकि इसमें जो है साझेदारी हो रही है। और सहसंयोजी यौगिक जो है वो विद्युत के कुचालक होते हैं, क्योंकि जैसा कि अभी हमने देखा तो इनके जो आबंध है उनमें किसी प्रकार के आयन का निर्माण नहीं हो रहा, जबकि अभी जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की साझेदारी होती है। तो ये सहसंयोजी यौगिकों के ये दो भौतिक गुण हैं। अब कार्बन की सर्वोत्तमुखी प्रकृति क्या है, इंपॉर्टेंट है अगेन फिर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और यहाँ पर पहला पॉइंट हम देखें श्रृंखलन। श्रृंखलन मतलब कार्बन जो है वो लंबे लंबे चेन के कंपाउंड्स फॉर्म करता है। इस तरह से ये लंबी श्रृंखला फॉर्म करता है। तो लंबी श्रृंखला के साथ साथ ये शाखित श्रृंखला भी बनाता है, जिस तरह से ये आप देख रहे हैं। तो इस तरह से शाखित श्रृंखला के साथ साथ ये वलय भी बना देता है। तो कार्बन एटम जो है वो किसी भी रूप में एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। तो ये वलय हो गया, ये स्ट्रेट चेन हो गई। उसके बाद हमने शाखित श्रृंखला देखी। तो इसको हम कह रहे हैं श्रृंखलन, कि ये सिर्फ कार्बन में ही गुण है जिसके कारण वो इतने बड़े-बड़े यौगिक बनाता है। अब उसके बाद सेकंड पॉइंट है हमारा चतुर संयोजकता। चतुर माने चतुर से हमें याद आएगा चार। तो कार्बन जो है इसकी संयोजकता चार है, जिसके कारण जो कार्बन है वह अन्य चार परमाणुओं के साथ एक संयोजी परमाणु, अच्छा वो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या सल्फर भी हो सकता है, तो उनके साथ आबंध बनाता है। कार्बन कार्बन भी हो सकता है आपस में, ठीक है, कार्बन की जगह यहाँ पर हाइड्रोजन भी हो सकता है, ऑक्सीजन भी हो सकता है। सिर्फ हमें क्या ध्यान रखना है, कार्बन की संयोजकता जो है वो चार रहनी चाहिए, चार से ना ज्यादा ना कम। तो अगर वो चार से ज्यादा या कम होती है तो वो यौगिक, इसका मतलब हमने ठीक नहीं, उसको, उसका Structure हमने ठीक फॉर्म नहीं किया, उसके Structure को हम ठीक बना सकते हैं। अब है संतृप्त और असंतृप्त कार्बनिक यौगिक। तो संतृप्त क्या है? संतृप्त जितने भी जो कार्बन परमाणु हैं उनके बीच में एकल आबंध हो, ठीक है, तो कार्बन कार्बन के बीच की हम बात करें यहाँ पर, वो हमारा संतृप्त होगा। उसी तरह से अगर हम असंतृप्त की बात करें तो कार्बन कार्बन के बीच में या तो द्विआबंध हो या त्रिआबंध हो। ध्यान हमें क्या रखना है कि ये सिर्फ कार्बन कार्बन के बीच में हो तो ही ये असंतृप्त कहलाएंगे। अब इसका सूत्र क्या है, जो संतृप्त कार्बन है उसका सूत्र है C N H two N plus two. तो यहाँ पर हम इनके सूत्र भी देख रहे हैं, C N H two N plus two. असंतृप्त में जो डबल बॉन्ड है, द्विआबंध है, उसको हम क्या कह रहे हैं, एल्कीन, और इसका सूत्र है C N H two N. तीसरा है एल्काइन, एल्काइन का सूत्र है C N H two N minus two, और जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन थे उनको हम क्या कह रहे हैं, एल्कीन। अब इन सूत्रों के आधार पर हम, अ, किसी भी जो है एल्केन, एल्कीन या एल्काइन हो उसका हम नाम लिख सकते हैं। तो ये एक जो नॉमेनक्लेचर है कि किस तरह से हमने इनको नाम देना है, ये, अ, थोड़ा लंबा टॉपिक है, तो इसके लिए मैं एक अलग से, अ, वीडियो अपलोड करूंगी जिसमें सिर्फ नॉमेनक्लेचर को ही हम, अ, शो करेंगे कि किस तरह से हम उनका जो है नामकरण कर सकते हैं। अब इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना कैसे बनानी है, जैसे कि आप संतृप्त हाइड्रोकार्बन में ईथेन की संरचना देख रहे हैं, लेकिन इसका नाम सबसे पहले हम देखते हैं कि किस तरह से हम नाम रखेंगे। अब मीथेन है तो एल्केन है, एल्केन मीथेन है, ईथेन है। अब एल्केन का हमने सूत्र देखा था C N H two N plus two, तो यहाँ पर एन क्या है कि कितने कार्बन एटम्स हैं। अगर हमारे पास एक कार्बन है तो हम इस, हमारा इसका सूत्र आ जाएगा सी वन एच फोर। अगर एन की वैल्यू कार्बन हमारे दो हैं तो हमारा यहाँ पर आ जाएगा C two H four plus two हो जाएगा सिक्स, तो ये हो गया हमारा ईथेन। तो इस तरह से हम सूत्र की मदद से कार्बन एटम की संख्या डालकर हम उसका सूत्र निकाल सकते हैं। और नाम अगर हम देखें तो जो इसका प्रीफिक्स है, मीन्स जो पहले हम लिखते हैं, जैसे यहाँ पर पहले हम लिख रहे हैं मिथ या इथ, तो ये जो इसका प्रीफिक्स है, प्रीफिक्स इसका सेम रहेगा, सफिक्स खाली बदलेगा। सफिक्स में अगर हम यहाँ पर एल्केन्स की बात करें तो एल्केन, जैसे हमने लिखा एल्केन, तो एल्केन का जो ये केन है, केन को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे तो ये हमारा बन गया मीथेन। उसी तरह से इथ हमने प्रीफिक्स लिया और सफिक्स में हम ले लेंगे, सफिक्स यानी कि जो पीछे का भाग है, तो उसमें हमने ले लिया एन, तो ये हमारा बन गया ईथेन। अब दो मेंबर हो गए, उसके बाद तीसरा मेंबर हो गया देखिए हमारा प्रोपेन, तो हमने उसी सूत्र से इसको कैलकुलेट किया है। चौथे में आ गया हमारा ब्यूटेन, तो यहाँ पर ये है, और पांचवा पेंटेन। तो ये फाइव मेंबर्स को आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हो, N number of, uh, carbon atoms है और सूत्र लगाकर आप इस तरह से इसकी संरचना को भी बना सकते हैं। तो ये सारे हमने पांच मेंबर्स देखे, अ, उसके एल्केन्स के, और आगे आप सिक्स सेवन भी अपने आप करके इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स में यहाँ पर हम इथीन का Structure देख रहे हैं और इथाइन का Structure देख रहे हैं। तो सबसे पहले इथीन और इथाइन ये आए कैसे, इनका हम, अ, नामकरण देखते हैं सबसे पहले। तो, अ, सबसे पहले एल्कीन्स, फिर से वही देखते हैं कि एल्कीन्स का हमने सूत्र देखा था, एल्कीन का सूत्र था C N H two N. तो अगर एन की वैल्यू हम एक, जैसे हमने कहा था कि जो असंतृप्त है उसमें डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आना चाहिए, तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में चाहे वो डबल बॉन्ड हो या ट्रिपल बॉन्ड हो, एल्कीन हो एल्काइन हो, उनमें कम से कम दो कार्बन एटम होने चाहिए। तो यहाँ पर जो हम एन की वैल्यू लिखेंगे वो हम दो से शुरू करेंगे, तो सी टू एच फोर, तो पहला मेंबर जो है वो एल्कीन का है सी टू एच फोर। अब इसकी संरचना यहाँ पर आप देख रहे हैं, इसकी संरचना, इसको अगर हम बनाना भी चाहें तो सी और सी के बीच में डबल बॉन्ड है। अब देखिए कार्बन के पास ऑलरेडी दो बॉन्ड है, तो यहाँ पर दो ही हाइड्रोजन आएंगे, क्योंकि एक कार्बन के साथ हमें ध्यान रखना है चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं बनेंगे। ठीक है, ये ध्यान रखने वाली बात है। ये लेमेंस लैंग्वेज में आपको बताया जा रहा है क्योंकि हमें पता है कार्बन जो है चतुर संयोजकता है, उसकी चार वैलेंसी है, तो इसलिए वो चार से ज्यादा, जैसे एक दो तीन और चार, चार से ज्यादा बॉन्ड वो फॉर्म नहीं करेगा। तो पहला मेंबर हो गया इथीन। अब दूसरा मेंबर इसका है प्रोपीन। जैसे हमने कहा था कि इसका पहला जो नाम है वो तो सेम ही रहेगा, तीन कार्बन एटम है तो प्रोप, और पीछे जैसे एल्कीन है, जिस तरह से हमने एल्केन का लिया था उसी तरह से इसका हम पीछे का कीन वर्ड लेंगे, तो ये हमारा बन गया प्रोपीन। तो इस तरह से इसका नॉमेनक्लेचर करेंगे और किसी भी दो कार्बन एटम के बीच में डबल बॉन्ड आएगा। तो प्रोपीन के साथ साथ थर्ड मेंबर है इसका ब्यूटीन। ब्यूटीन में चार कार्बन एटम है और आप देख रहे हैं कि दो कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आ रहा है। तो ये सारे हमारे एल्कीन मेंबर्स हैं। ब्यूटीन तक यहाँ पर दिया हुआ है, इसके साथ साथ आप जो है पेंटीन हेक्सीन के Structure स्वयं बनाकर इसको जरूर देखें। अब अगला असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है इथाइन। यहाँ पर जैसे अभी मैंने बताया कि कम से कम दो कार्बन एटम होने चाहिए। सूत्र इसका C N H two N minus two, तो यहाँ पर एन की वैल्यू अगर हम टू लिखें तो सी टू एच टू, तो ये पहला मेंबर आ गया। फिर से जैसे हमने कहा था कि उसका जो प्रीफिक्स है वो सेम रहेगा इथ, और सफिक्स में अब यहाँ पर क्योंकि हम एल्काइन की बात करें तो पीछे से आइन हम वर्ड इसका ले लेंगे तो ये हो जाएगा ईथाइन। तो इस तरह से हम इसका नाम देंगे। उसी तरह से प्रोपाइन, तो इसका प्रीफिक्स हो गया प्रोप और आइन लिखेंगे एल्काइन का। तो इस तरह से हम इसका नॉमेनक्लेचर देंगे। यहाँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है। ठीक है, अब कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है तो उसके साथ एक ही हाइड्रोजन है, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी कितनी होनी चाहिए, उसकी संयोजकता चार होनी चाहिए। तो जब तीन बॉन्ड यहाँ पर आ गए तो कार्बन के साथ यहाँ पर एक ही हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। तो इस बात को हमें जरूर ध्यान रखना है Structure बनाते समय। उसके बाद नेक्स्ट मेंबर इसका है ब्यूटाइन। उसके बाद अब संरचना के आधार पर हाइड्रोकार्बन, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि सीधी श्रृंखला यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सारे कार्बन एक ही श्रृंखला में है, उसके साथ साथ शाखित श्रृंखला भी है। तो यहाँ पर एक शाखा निकल रही है इसके साइड में, जैसे आप यहाँ भी देख रहे हैं, यहाँ भी देख रहे हैं। तो ये शाखित श्रृंखला हो गई। तो यहाँ पर पेंटेन की संरचना को अगर हम देखें तो पेंटेन को आप देखिए दो रूप में देख सकते हैं। पहला रूप क्या है, पहले रूप में तो हम देख रहे हैं कि सारे कार्बन एक ही लाइन में हैं, तो इसको हम क्या नाम दे रहे हैं, एन पेंटेन। अब दूसरे में हमने क्या किया, अगर हम इनको कार्बन को नाम दे दें एक दो तीन चार और पांच, पेंटेन की हम बात करें तो ये पांच कार्बन एटम्स एक ही चेन में हैं। अब सेकंड जो हमने इसकी संरचना बनाई, हमने क्या किया, चार कार्बन एटम्स को तो एक लाइन में बनाया और जो तीसरा कार्बन एटम है उस पर हमने एक कार्बन को जोड़ दिया। अब जब इसको हमने इधर जोड़ दिया तो यहाँ पर अब यहाँ हमने जो है लेफ्ट से राइट काउंटिंग की है, लेकिन हम राइट से लेफ्ट भी काउंटिंग कर सकते हैं। तो ये भी एक प्रश्न आता है कि हमें काउंटिंग किधर से करनी है, राइट टू लेफ्ट करनी है या लेफ्ट टू राइट करनी है। तो हमें क्या ध्यान देना है कि ये जो ग्रुप है जिसको हम मिथाइल ग्रुप कह रहे हैं, ये हमारा अब यहाँ पर दो नंबर्स आ गए, थर्ड या फोर्थ, थर्ड या सेकंड। तो जो छोटा नंबर है सेकंड, ये करेक्ट नंबर है। तो हमें काउंटिंग अपनी राइट टू लेफ्ट लेनी है, जिससे कि ये जो मिथाइल ग्रुप है इसको कम से कम नंबर मिले। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसको हम जनरल नेम इसका आइसोपेंटेन है, और अगर हम आईयूपैक नेम इसका देखें तो ये हमारा हो जाएगा टू कार्बन एटम पर क्या है, मिथाइल ग्रुप है, तो टू मिथाइल। अब यहाँ पर चार कार्बन रह गए थे तो इसका हम नाम रखेंगे ब्यूटेन। तो मैं बोल रही हूँ तो आप इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं ना, दो मिथाइल पेंटेन। तो इस तरह से हम इसका जो है पेंटेन की ये संरचना हमें यहाँ पर देखने को मिली। इसको हम क्या कह रहे हैं, Isomerism. अब दो Structure हमने देखे पेंटेन के, <clears throat> एक था आ, सीधी श्रृंखला थी जिसमें सभी कार्बन एटम पांच कार्बन एक ही चेन में थे। दूसरी जो हमने संरचना देखी उसके अंदर चार कार्बन एटम तो एक लाइन में थे और एक शाखित में था। अब हम एक संरचना और बना रहे हैं जिसमें हमने क्या किया, तीन कार्बन एटम को तो हमने एक चेन में किया, एक कार्बन को सेंटर वाले कार्बन से हम नीचे लिया है। अगर हम किनारे पर लेकर आएंगे तो वो तो चेन, अगर यहाँ पर सपोज हम जोड़ते हैं तो ये हमारी एक चेन ही बन रही है, तो इसलिए यहाँ पर हम जोड़ेंगे तो पहले वाला ही Structure हो जाएगा, इसका नाम अलग से नहीं आएगा। तो इसीलिए हम सेंटर वाले कार्बन पर इसको लगाएंगे। तो एक बार मैं इसको फिर से ड्रॉ कर देती हूँ कि तीन तो हमने एक लाइन से बनाए और सेंटर में हमने दो कार्बन लिए। अब इसको हम नाम दे देते हैं एक, दो और तीन। अब तीन कार्बन एटम एक लाइन में है तो इसका नाम क्या हो गया, प्रोपेन। जनरल नेम इसका नियोपेंटेन है, लेकिन अगर इसका हम आईयूपैक नाम दें तो ये आईयूपैक नाम हो जाएगा प्रोपेन, क्योंकि ये तीन है कार्बन एटम, वन टू और थ्री। अब रह गए ये दो ग्रुप, दो ये मिथाइल ग्रुप्स हैं। ये जो डैश मैंने लगाए इनके साथ हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये दो मिथाइल ग्रुप हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं टू टू डाई मिथाइल भी लिख सकते हैं या टू जो है मिथाइल भी लिख सकते हैं। तो टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन, तो ये इसका नाम हो जाएगा। तो इस तरह से इनका आईयूपैक नेम्स दिए जाते हैं। अब ये जो हमने तीन संरचना देखी है, इन तीन संरचनाओं में हमने क्या देखा था कि इनका आणविक सूत्र समान था, लेकिन संरचना इनकी अलग-अलग थी। तो इसीलिए इन यौगिकों को हम क्या कह रहे हैं, संरचनात्मक समावयव, यानी कि स्ट्रक्चरल Isomerism, जहां पर कि जो है आणविक सूत्र समान है लेकिन संरचना अलग-अलग है। तो उसी तरह से अभी हमने देखा एक ही चेन में शाखित, फिर तीसरा हो गया वलय, वलय के रूप में भी ये हो गया संतृप्त जहां पर कि सारे एकल आबंध हैं, और ये असंतृप्त जहां पर कि हमें द्वि आबंध देखने को मिल रहे हैं। तो इसका नाम अगर हम देखें तो इसका नाम है बेंजीन।
जनरल नेम अगर हम इसको देखें तो। उसी तरह से यहाँ पर आप देख रहे हो, इसी का Structure शो किया हुआ है, हेक्सेन और बेंजीन, उसको बड़ा करके दिखाया हुआ है। अब प्रकार्यात्मक समूह क्या है कि हाइड्रोकार्बन श्रृंखला में एक तत्व एक से या अधिक हाइड्रोजन को किस प्रकार प्रतिस्थापित कर देता है, तो कार्बन की संयोजकता को संतुष्ट करने के लिए, और ये विषम परमाणु हो, होते हैं, जैसे कि अभी हम देखेंगे क्लोरीन है, हेलोजन्स हो गए, OH हो गए, तो वो विषम परमाणु है। तो वो विषम परमाणु क्या कर रहे हैं, इन कार्बन यौगिकों की अभिक्रियाशीलता या उसमें एक अलग से विशिष्ट गुण, उनको अभिक्रियाशील बना रहे हैं या विशिष्ट गुण प्रदान कर रहे हैं, तो उनको हम प्रकार्यात्मक समूह कहते हैं। अब ये प्रकार्यात्मक समूह कौन-कौन से हैं, इनको भी देखते हैं। तो अपने टेंथ के लेवल में जो प्रकार्यात्मक समूहों को हम स्टडी करेंगे उसमें से सबसे पहले हम देख रहे हैं क्या है, हेलोजेंस, जिसमें क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन है। दूसरा अल्कोहल है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन जो एल्केन, एल्कीन या एल्काइन है, उनके एक हाइड्रोजन को हम इन प्रकार्यात्मक समूह से विस्थापित करेंगे। एल्डिहाइड है सी एच ओ, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं सी एच ओ के रूप में। अब ये जो है ये हमेशा किसी भी श्रृंखला के किनारे पे हमें नजर आएगा। कीटोन जो है, कीटोन हमेशा आपको जो है सेंटर में, क्योंकि अगर ये सेंटर में नहीं होगा तो ये एल्डिहाइड में परिवर्तित हो जाएगा। अगर यहाँ पर एक हाइड्रोजन आ जाता है तो ये एल्डिहाइड फॉर्म हो जाता है, तो इसलिए इसके दोनों साइड पे हमें कार्बन चाहिए। तो कीटोन जो है वो सेंटर में हमें देखने को मिलता है। उसी तरह से कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। अब कार्बोक्सिलिक ग्रुप में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सी डबल वन ओ भी है और सी ओ एच भी है, तो इसको कंफ्यूज नहीं करना कि ये कीटोन है या अल्कोहल है। तो ये एक ही कार्बन पर है, एक ही कार्बन पर दोनों ग्रुप है, और इसको हम जो है कंबाइंड करके इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप। उसके बाद एल्कीन और एल्काइन को हम स्टडी कर चुके हैं। नेक्स्ट है हमारा समजातीय श्रेणी। अब समजातीय श्रेणी क्या है, जिसमें कि हमारा सूत्र समान रहता है, लेकिन जो उसके मेंबर्स हैं, जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं, हम अल्कोहल की सीरीज देख रहे हैं, अगर आप इसको ध्यान से देखो तो इस सीरीज के अंदर कार्बन एक एक बढ़ता जा रहा है। फर्स्ट में कार्बन एक है, फिर दो है, तीन है और फिर चार है। कार्बन एक एक बढ़ रहा है और हाइड्रोजन दो की संख्या में बढ़ रहा है, यानी कि यहाँ पर सी एच टू ए कार्बन और दो हाइड्रोजन, तो अंतर कितना हो गया, 14 एटॉमिक मास यूनिट, 12 कार्बन के हो गए और दो हाइड्रोजन है तो दो इंटू वन, तो ये हो गया 14, तो 14 एटॉमिक मास यूनिट यहाँ पर द्रव्यमान इकाई के अंदर अंतर आ रहा है। तो अब समान रासायनिक गुण धर्म तथा अणु द्रव्यमान बढ़ने से भौतिक गुण धर्मों के अंदर भिन्नता आ जाती है। तो समजातीय श्रेणी को एक बार एल्केन्स का अगर मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करूं, जैसे हमने सूत्र देखा था C N H two N plus two, तो हम इसका पहला मेंबर निकालते हैं कार्बन को अगर हम एक रखें तो ये हो गया हमारा सी एच फोर। अब जैसा हमने देखा एक कार्बन हमने बढ़ा दिया, दो हाइड्रोजन बढ़ा दिया, तो ये हमारा अगला मेंबर आ गया। उसी तरह से हमने एक कार्बन को बढ़ाया और दो हाइड्रोजन को बढ़ा दिया, तो ये हमारी एक श्रृंखला बन रही है किसकी, एल्केन की। तो ये हो गया मीथेन, ईथेन, ब्यूटेन। उसी तरह से आप एल्कीन और एल्काइन के लिए, या जैसे यहाँ पर अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप के साथ दिखाया हुआ है, तो यहाँ पर जो प्रकार्यात्मक समूह है वो तो एक ही है, फर्क कहाँ आएगा? कार्बन एक और दो हाइड्रोजन, ये हमें जोड़ने। तो ये जो श्रृंखला बन रही है इसको हम कह रहे हैं समजातीय श्रेणी। अब कार्बन यौगिकों की जो नाम पद्धति है, तो नाम पद्धति जैसे कि अभी साथ साथ मैंने आपको ये वाला भी एक्सप्लेन कर दिया कि उसका नाम हम कैसे देंगे, इसको मैंने इसी वीडियो में पहले एक्सप्लेन किया है कि हमें प्रीफिक्स और सफिक्स देखना है। तो प्रीफिक्स जो है वो जैसे एल्केन एल्कीन है तो उस हिसाब से हम लगाएंगे, और जो उसका सफिक्स है अगर संतृप्त है तो उसमें एन आ जाएगा, असंतृप्त है तो ईन आ जाएगा, और दूसरा अगर आइन है तो उसमें एंड में आइन आ जाएगा। इसके साथ साथ जो प्रकार्यात्मक समूह है उसमें हम पहले क्या लगा रहे हैं, क्लोरो, ब्रोमो या आयोडो। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं तीन कार्बन है तो ये बन गया हमारा क्लोरोप्रोपेन। तीन कार्बन है तो प्रोपेन, और शुरू में हमें क्या लगाना है, क्लोरो, क्योंकि यहाँ पर क्लोरीन है। अगर क्लोरीन की जगह यहाँ पर हम बी आर रख दें तो ये हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पर ब्रोमो। अगर ब्रोमीन की जगह हम यहाँ पर आयोडीन रखें तो ये हो जाएगा आयोडोप्रोपेन। तो इस तरह से हम इनका नामकरण करेंगे। सो, अभी हमने देखा क्लोरो, अब उसके बाद हम देखते हैं अल्कोहल्स। अब अल्कोहल्स के एंड में हम क्या लगा रहे हैं, ओ एल या ऑल। तो अनु लगे मीन्स लास्ट में हमने लगाना है। तीन कार्बन एटम है तो हमने क्या नाम डाला, प्रोपेन, और पीछे क्या लगा दिया, ओल। तो हमारा नाम बन गया ये प्रोपेन तो हो गया हमारा तीन कार्बन एटम का। अब इसके अंदर क्योंकि ये अल्कोहलिक ग्रुप है तो इसको हमने लगा दिया ओल, तो ये हो गया ओ और ये ल, तो ये बन गया प्रोपेनोल। तो इस तरह से अब अगर यहाँ पर हम चार कार्बन एटम इसको कर दें तो क्या हो जाएगा, ब्यूटेन ओल, ब्यूटेनोल। पांच कार्बन है तो पेंटेन ओल। इस तरह से हम अल्कोहल का नामकरण करेंगे। अब एल्डिहाइड में हमें ए एल लगाना है, तो यहाँ पर जैसे कि हम देख रहे हैं एल्डिहाइड में, तो इसके अंदर हमारा यहाँ पर हमारा आएगा हाइड्रोजन एटम आएगा इधर भी, और ये तीन कार्बन एटम है, तो तीन कार्बन एटम का फिर से हम देखें प्रोपेन और पीछे हमने क्या लगा दिया, अल। तो तीन कार्बन एटम पर हो गया प्रोपेन और ये अल। तो इस तरह से इसका हम नोमेनक्लेचर करेंगे या नामकरण करेंगे। कीटोन में हमें लगाना है ओन। अब ओन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कीटोन जो है वो सेंटर में आएगा, इस कार्बन के जो है दोनों साइड में आपको कार्बन दिख रहे हैं, तो ये वाला जो कीटोनिक ग्रुप है वो सेंटर में है। यहाँ पर कितने कार्बन है, तीन कार्बन एटम है, तो तीन कार्बन एटम पर नाम आ गया प्रोपेन, और ओन लगाना है तो प्रोपेनोन, तो इसका नाम हो गया प्रोपेनोन। उसी तरह से अगर एक कार्बन एटम हम यहाँ पर और लगा दें तो ये हो जाएगा हमारा ब्यूटेनोन। यहाँ पर इसके साथ हाइड्रोजन आ जाएंगे, एक कार्बन और लगा देंगे तो वो हो जाएगा पेंटेनोन। तो इस तरह से हम कीटोन का नामकरण करेंगे। नेक्स्ट हम देखें कार्बोक्सिलिक अम्ल, तो कार्बोक्सिलिक अम्ल में जैसे कि अभी आप देख रहे हैं ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप है और ये भी किनारे पर ही है। फिर से तीन कार्बन एटम है तो प्रोपेन, क्या नाम हुआ इसका, प्रोपेन, प्रोपेन, और इसमें हमें ओइक अम्ल लिखना है तो प्रोपेनोइक, प्रोपेनोइक अम्ल।
ये तो तीन कार्बन एटम है। अब यहाँ पर अगर हम एक और कार्बन लगा दें तो ब्यूटेनोइक, उसके बाद एक कार्बन आप और लगा दोगे तो पेंटेनोइक अम्ल बनेगा। और एल्कीन और एल्काइन को हम स्टडी कर ही चुके हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा था ये डबल बॉन्ड, यहाँ पर जो है डबल बॉन्ड आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कार्बन की तीन ही वैलेंसी है तो एक डबल बॉन्ड यहाँ पर आएगा। तो ये हो गया आपका प्रोपीन और प्रोपाइन। तो स्टूडेंट्स ये किस तरह से हमें नॉमेनक्लेचर करना है आपको क्लियर होगा। अब नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं और इसमें कार्बन यौगिकों के जो रासायनिक गुणधर्म है उनको अगर हम देखें तो कार्बन जो है वो दहन करने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस और जल और ऊष्मा प्रकाश साथ में देता है। तो कार्बन तथा उसके यौगिक जो है वो जैसा कि हम देख रहे हैं कि ईंधन के रूप में इस्तेमाल होता है इनको, क्योंकि दहन करने पर यह प्रचुर मात्रा में ऊष्मा और प्रकाश मुक्त करता है। अब अगर संतृप्त हाइड्रोकार्बन है तो वायु की उपस्थिति में जलने पर यह नीली स्वच्छ ज्वाला उत्पन्न करते हैं और अगर असंतृप्त है तो यह धुएं वाली पीली ज्वाला देते हैं। संतृप्त होने पर जैसे हम देखते हैं कि गैस कई बार नीली और स्वच्छ होती है तो वहां पर संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और असंतृप्त में धुआं जो है वो धुआं भी आ रहा है और साथ में ज्वाला कैसी है, पीली ज्वाला उसमें होती है। तो यहाँ पर वायु जो है वायु की उपस्थिति में कार्बन का पूर्ण उपचयन नहीं हो पाता, इसलिए जो ज्वाला है वो पीली रह जाती है। अब सेकंड हम देखें ऑक्सीकरण। ऑक्सीकरण किसकी उपस्थिति में हो रहा है, क्षारीय के एम एन ओ फोर या अम्लीय K two C R two O seven, जिसको हम पोटेशियम डाइक्रोमेट कहते हैं। तो यहाँ पर ये ethanol हमने लिया, इसका जब हमने ऑक्सीकरण किया मीन्स ऑक्सीजन ऐड किया, तो यहाँ पर आप देख रहे हो एक ही ऑक्सीजन है, ये अल्कोहल है और ये अम्ल के अंदर कन्वर्ट हो गया। कार्बन अगर आप देखो तो दो ही है, तो ethanol इथेनोइक अम्ल में कन्वर्ट हो गया। तो ये जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये रिएक्शंस इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पर कन्वर्जन में आपसे ये ए बी सी डी के फॉर्म में ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि ए को जब हमने इसके प्रेजेंस में अभिक्रिया की तो यहाँ पर जो है इथेनोइक अम्ल फॉर्म हुआ, तो ये ए क्या है। तो इस तरह से क्वेश्चंस यहाँ पर फॉर्म हो सकते हैं। सेकंड है संकलन अभिक्रिया। संकलन मीन्स जो है एडिशन ऐड करना, और ये किस में होगा, ये असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स में हमें देखने को मिलेगा। किस में होगा ये, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स में, क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड आप देख रहे हैं तो संकलन कहाँ होगा, जहां डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड हो। तो यहाँ पर ये हाइड्रोजन ऐड करके ये डबल बॉन्ड हट के यहाँ पर जो है दोनों हाइड्रोजन ऐड हो गए। और ये अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में हो रही है, यहाँ पर हम कैटलिस्ट यूज कर रहे हैं निकल या पैलेडियम। इस अभिक्रिया को हम हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। और ये जो अभिक्रिया है ये वनस्पति तेलों से वनस्पति घी का निर्माण की विधि के द्वारा किया जाता है। तो अब ये अगेन यहाँ पर ये हिंट मिल रहा है आपको, तो इस हिंट के माध्यम से और निकल और पैलेडियम जो है ये उत्प्रेरक है, तो इनकी उपस्थिति में ये असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जो है वो संतृप्त में बदल रहे हैं। तो ये हिंट हमें मिल रहे हैं जिससे कि इस अभिक्रिया को हम पहचान सकते हैं। तो इन्हीं हिंट के माध्यम पे हमें प्रश्न आता है और हम इस अभिक्रिया को लिख सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट हमारी अभिक्रिया प्रतिस्थापन। प्रतिस्थापन में जैसे कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने लिया है सी एच फोर। अब इस सी एच फोर में जब हमने क्लोरीन को ऐड किया तो ये हमारे जो है चार कार्बन, चार हाइड्रोजन थे, तीन हाइड्रोजन रह गए, एक क्लोरीन प्रतिस्थापित हो गई, एक हाइड्रोजन की जगह एक क्लोरीन आ गई। फर्दर हमने जब दोबारा इसको क्लोरीन के साथ अभिक्रिया किया तो ये हो गया C H two C L two. अब आप देखिए फिर से अगर हमने इसको क्लोरीन के साथ अभिक्रिया किया तो ये हो गया C H C L three. तो जैसा कि हम देखते जा रहे हैं यहाँ पर क्लोरीन हट ऐड होती जा रही है और हाइड्रोजन हटता जा रहा है। नेक्स्ट हमारा फॉर्म हो गया सी सी एल फोर। तो चारों के चारों हाइड्रोजन जो है वो क्लोरीन से रिप्लेस हो गए। ये है हमारा क्लोरोफॉर्म जो कि बेहोश करने में या जनरली जब ऑपरेशंस होते हैं तो क्लोरोफॉर्म सुंघाया जाता है बेहोश करने के लिए, तो ये क्लोरोफॉर्म का सूत्र है और ये है कार्बन टेट्रा क्लोराइड। अब उसके बाद कुछ महत्वपूर्ण यौगिकों को हम स्टडी करेंगे, ethanol और इथेनोइक अम्ल। तो सबसे पहले ethanol को हम देखते हैं, इसके भौतिक गुणधर्म क्या है। यह रंगहीन, गंधहीन और जलने वाला स्वाद देती है, जल में घुलनशील है और इसका क्वथनांक है 351 केल्विन और इसकी प्रकृति कैसी है, ये उदासीन है। लिटमस के साथ ये कोई भी अभिक्रिया नहीं देती। अब इस ethanol के हम अगर रासायनिक गुण देखें तो सबसे पहले ये सोडियम के साथ अभिक्रिया करके सोडियम इथॉक्साइड और हाइड्रोजन गैस एलिमिनेट हो रही है। तो ये रिएक्शंस में हमें हिंट मिलते हैं कि जो ethanol है किसके साथ अभिक्रिया कर रही है कि हाइड्रोजन गैस की उत्पत्ति हो रही है। अभी हाइड्रोजन गैस है, इसको जो है पॉप ध्वनि के द्वारा इसको हम जांच कर सकते हैं इसकी। उसके बाद है निर्जलीकरण। निर्जलीकरण माने कि पानी का निकलना। तो अल्कोहल में से सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में आप देखिए जल का अणु निकल गया और यहाँ पर ये किस में बदल गया, ये बदल गया ईथीन के अंदर, यानी कि ये असंतृप्त में बदल गया। तो इस तरह से हमें इसको स्टडी भी करना है और ध्यान भी देना है कि इनके ऊपर ऐसे ही प्रश्न आ सकते हैं। सेकेंड हमारा जो यौगिक है वो है इथेनोइक अम्ल। अब इथेनोइक अम्ल को अगर हम देखें तो ये इथेनोइक अम्ल, इसका जनरल नेम जो है वो एसिटिक अम्ल भी है। ये रंगहीन, स्वाद में खट्टा होता है और सिरके जैसी गंध, जो चाउमीन आप खाते हैं उसके अंदर एसिटिक अम्ल होता है। तो उसके अंदर कुछ पानी मिला के उसको, जिसको हम विनेगर कह रहे हैं, वो हमारा एसिटिक अम्ल ही होता है। क्वथनांक इसका है 391। शुद्ध इथेनोइक अम्ल को अगर हम शीतलन करने पर बर्फ की तरह जब ये जम जाता है तो इसलिए हम इसको ग्लेशियल एसिटिक अम्ल कहते हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन एक नंबर का आ सकता है, ग्लेशियल एसिटिक अम्ल क्या है कि शीतलन करने पर इथेनोइक अम्ल जो है वो बर्फ की तरह जम जाता है। अब इसके रासायनिक गुणधर्म में पहला है एस्टेरीकरण। एस्टेरीकरण मीन्स एस्टर्स का बनना। तो यहाँ पर जो ये इथेनोइक अम्ल है वो अल्कोहल के साथ अभिक्रिया करके एस्टर फॉर्म करिए। अब ये जो देखने में तो बड़ा मुश्किल लग रहा है ये यौगिक, बट इस यौगिक को आसानी से अगर हम स्टडी करें तो यहाँ पर जो है इस हाइड्रोजन को, जो अल्कोहल है उसके हाइड्रोजन को रिमूव करें और इसके जगह यहाँ पर हम C H three C O group को अगर हम जोड़ देते हैं, ठीक है, तो ये हमारे यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल एक एलिमिनेट हो जाएगा। इसको अगर हम इस तरह से लिखें C H three C O O H ये ग्रुप है, प्लस अल्कोहल को अगर हम ऐसे लिख दें इधर O H C two H five करके, तो यहाँ से एक ये जल का अणु निकलेगा ठीक है, तो ये जल का अणु निकला तो बीच में क्या बचा, C H three C O O C two H five. ठीक है, तो इस तरह से आप इसको बना के देख सकते हो, ये आपका एस्टर बन गया और एक इसमें से जल का अणु निकल गया। अब ये जो एस्टर क्या है, मीठे फलों जैसी गंध इसमें से आती है और इन इसमें एस्टर का निर्माण होता है। तो नेक्स्ट है हमारा साबुनीकरण। साबुनीकरण में ये जो एस्टर हमें हमने अभी देखा, तो एस्टर जब सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है तो फिर से वापस हमें ये सोडियम एसीटेट प्राप्त होता है और एल्कोहल का निर्माण होता है। तो इस दोनों रिएक्शंस को अगर हम देखें तो दोनों रिएक्शंस आपस में जुड़े हुए हैं। ये जो एस्टर यहाँ पर फॉर्म हुआ, इस एस्टर को हमने लिया, इसके साथ हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया की तो ये अल्कोहल का निर्माण वापस हो गया। तो यहाँ पर भी हमारे जो A B C D type questions हैं वो फॉर्म हो सकते हैं। और ये विधि कहाँ यूज हो रही है, ये विधि साबुन बनाने के लिए इसको यूज किया जाता है। उसके बाद क्षार से अभिक्रिया हम देखें तो क्षार के साथ अम्ल जो है वो अभिक्रिया करके सोडियम एसीटेट और जल का निर्माण कर रही है। अब कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट के साथ किस तरह से ये अम्ल अभिक्रिया करती है, तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो ये जो हाइड्रोजन है अम्ल का, इस हाइड्रोजन की जगह यहाँ पर सोडियम ग्रुप अटैच हो गया। तो सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करके सोडियम एसीटेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म कर रहा है। बाइकार्बोनेट के साथ भी सोडियम एसीटेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होता है। तो ये अलग-अलग अभिक्रियाएं हैं, इनकी आप लिख कर जरूर प्रैक्टिस करें क्योंकि इसमें क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट हम टॉपिक देखते हैं साबुन और अपमार्जक। अब अपमार्जक क्या हुआ, डिटर्जेंट्स हमारे। तो साबुन जो है वो एक लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम पोटेशियम लवण होते हैं और अपमार्जक क्या है, लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के अमोनियम या सल्फोनेट लवण होते हैं। तो ये पहला अंतर हो गया साबुन और अपमार्जक में। तो दूसरा अंतर अगर हम देखें तो साबुन केवल मृदु जल में सफाई करते हैं, जबकि अपमार्जक कठोर और मृदु जल दोनों में ही सफाई करते हैं। तो ये दो अंतर हमें यहाँ पर मिलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि साबुन जो है उसके अंदर अणु किस तरह से होते हैं। तो एक इसके दो सिरे होते हैं, एक होता है जल रागी सिरा यानी कि जो जल की तरफ रहता है, और दूसरा है जल विरागी सिरा जो जल से अलग होकर रहता है। तो जैसे कि यहाँ पर शो किया हुआ है, ये हमारा जो है सोडियम पार्ट है जो कि आयनिक भाग है, और ये आप देख रहे हैं ये कार्बन श्रृंखला है। तो अब इसमें एक माइसील फॉर्म होता है और वो माइसील भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। माइसील कह लें या यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है साबुन अणु की संरचना क्या होती है, कि किस तरह से जो है सफाई की प्रक्रिया हो रही है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसको हम माइसील कह रहे हैं, ये यहाँ पर बीच में जो दिख रहा है ये ग्रीस या डर्ट या कोई भी मैल के दाग हैं कपड़े में। तो इसमें जब हमने साबुन या डिटर्जेंट डाला तो ये जो भाग है इसका, जो कार्बन चेन का भाग है वो इस डर्ट के साथ जुड़ा हुआ है और जो इसका आयनिक भाग है वो बाहर की तरफ है, ये इसके आयनिक भाग है जहां पर कि आप सोडियम देख रहे हैं। तो इस तरह से ये, ये संरचना एक बना रहा है, इस संरचना को हम क्या कह रहे हैं, मिसेल या माइसील इस संरचना को कहा जाता है।
और ये जब माइसील बन जाता है तो ये मैल को पानी में घुलाने में मदद करता है और कपड़ों को साफ करता है। तो ये माइसील भी स्टूडेंट्स कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अब अभी तक हमने अपमार्जक और साबुन में दो अंतर देखे। अब एक अंतर यहाँ पर हम और देख रहे हैं कि साबुन जो है वो कठोर जल में उपस्थित मैग्नीशियम कैल्शियम के लवण के साथ अभिक्रिया करके अघुलनशील पदार्थ जिसको कि हम स्कम कह रहे हैं वो स्कम बना रहा है। अब स्कम बन रहा है इसीलिए वो सफाई प्रक्रिया में बाधा डालता है। तो साबुन जो है वो इसीलिए कठोर जल में काम नहीं करता क्योंकि वहां पर स्कम बनता है। लेकिन जो अपमार्जक है वह अगर हम उसका उपयोग करें तो कठोर जल के अंदर वो जो है इस तरह से अघुलनशील स्कम नहीं बनाता कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयनों के साथ। तो स्कम नहीं बनता, तो इसलिए अपमार्जक या डिटर्जेंट जिसको हम कह रहे हैं वो डिटर्जेंट आसानी से काम करता है कठोर जल के अंदर। तो ये हमारा तीसरा एक और अंतर हमें मिल रहा है किसमें, साबुन और अपमार्जक के अंदर। तो होप स्टूडेंट्स ये चैप्टर आपको क्लियर होगा, कंप्लीट चैप्टर है, इसको आप स्टडी करें। और रही नॉमेनक्लेचर की बात, तो नॉमेनक्लेचर को समझना, हालांकि ये वीडियो देख के आपको समझ तो आ जाएगा, लेकिन फिर भी सिर्फ एक नॉमेनक्लेचर अपने आप में एक टॉपिक है, तो उसकी वीडियो मैं जब अपलोड करूंगी तो उसका लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं। और नॉमेनक्लेचर को अच्छे से स्टडी करेंगे तो ये चैप्टर जो हमें बहुत लगता है बहुत मुश्किल है, हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। तो उस वीडियो को भी आप देखें, समझें अच्छे से और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, उनको हेल्प करें। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, ताकि आपको जो वीडियोस चाहिए, जो आप उसमें देखना चाहते हैं, हर एक टॉपिक की नाइन्थ और टेंथ की वीडियोस उसमें अपलोडेड हैं, तो आप उसको अपने जो आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप उस टॉपिक को निकाल सकते हैं। And thank you for watching this video.